नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए एवं फ्रेश आर्टिकल में। आज हम इस आर्टिकल के माध्यम से जानने वाले हैं पच्चीस रुपये के एक ऐसे शेयर के बारे में जिसकी चर्चा बाजार में काफ़ी हो रही है। काफ़ी इन्फ्लुएंसर्स और मीडिया हाउस इस शेयर के बारे में बात कर रहे हैं और अपनी अलग अलग प्रतिक्रिया देते हुए नजर आ रहे हैं। तो क्या आप भी उत्सुक है इस शेयर का नाम जानने के लिए आखिर क्या है? इस शेयर में इसको पूरी विस्तार से यह जानकारी आपको मिलने वाली है। आपको बता दें जिस कंपनी के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं ये कंपनी कॉटन सेक्टर से वास्ता रखती है। इसी सेक्टर में ये कंपनी काम करती है। ये कंपनी इस सेक्टर में तीन तरीके के कार्य संभालती है, जिसमें ये कंपनी सबसे पहले इस कंपनी का बिजनेस मॉडल काफ़ी ज़बरदस्त से मैनेजमेंट काफ़ी मजबूत है। ये कंपनी भारत ही नहीं विदेश में भी काफ़ी अच्छा व्यापार कर रही है। कई बड़े ब्रांड इस कंपनी के क्लाइंट बने हुए हैं। दोस्तों, जिस कंपनी के बारे में चर्चा करने वाले हैं इस कंपनी का मार्केट के 536 करोड़ रुपए के आसपास का है और शेयर अभी के समय सत्ताईस रुपए के आसपास मिल रहा है। कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी अड़तीस प्रतिशत से अधिक का है। कंपनी के पास प्रमोटर होल्डिंग भी काफ़ी ज़बरदस्त है, सत्तर प्रतिशत की है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अठारह करोड़ से अधिक है। कंपनी के ऊपर छः करोड़ के आसपास का कर्ज है। कंपनी ने अपने प्रॉफिट ग्रोथ में काफ़ी अच्छी तेजी दिखाई, इसके साथ भी करने का रिटर्न और इक्विटी भी काफ़ी मजबूत बना हुआ है। यदि कंपनी के कंपीटिटर्स को देखा जाए, एनर्जी को फैशन, रेमंड, ट्राइडेंट जैसे बड़े ब्रांड कंपनी को कंपित कर रही है। यदि इस कंपनी की सेल्स को देखा जाए तो ये कंपनी लगातार अपनी सेल्स को बढ़ाने में लगी हुई है। इसका हर संभव प्रयास करती नजर आ रही है। कंपनी ने अपने प्रॉफिट को भी काफ़ी इम्प्रूव किया है। इसके साथ ही इस कंपनी में कुछ हिस्सेदारी क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की है, जो विदेशी निवेशक के लगभग इनके हिस्सेदारी तीन दशमलव पाँच परसेंट के आसपास की है। इस कंपनी के फंडामेंटल्स ठीक ठाक नजर आ रहे हैं। यदि आप इस कंपनी में निवेश की सही योजना बना रहे हैं तो इस कंपनी के फंडामेंटल्स को, शेयर होल्डिंग पैटर्न को, टेक्निकल्स को और बिजनेस ग्रोथ को पढ़कर ही निवेश की सही योजना बनाएं, जिससे लंबे समय में आपको मुनाफा देखने को मिले। जी हाँ दोस्तों, हम बता रहे हैं जिस कंपनी के बारे में, इस कंपनी का नाम है Exeter cotton limited. Disclaimer, equity news का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।